जै माता की दोस्तों आज हम आपको बताएंगी कलश की स्थापना कैसे करे नवरात्रों में हिंदु धरम में नवरात्री का विशेश महत्व है साल में दो बार नवरात्री पढ़ते हैं जिने चैत नवरात्रे और शर्दिय नवरात्रे के नाम से जाना जाता है इस बार चर्दिय नवरात्रे 17 अक्तूबर से शुरू होकर 25 अक्तूबर तक है 26 अक्तूबर को विजे दश्मी का तिहार मनाया जाएगा नवरात्री व्रत के कुछ नियम है अगर आप भी नवरात्री के व्रत रखने के इचुक है तो वरत करने के कुछ नियमों का पालन करना चाहिए नवरात्रे के पहले दिन कलेस्था आपना कर नो दिनों तक वरत रखने का संकर ले पूरी शर्दा भक्ती से मा की पूजा करें दिन के समय फलों और दूद ले सकते हैं शाम के समय मा की आरती उतारें सबी को परशाद बाटी और खुद भी ग्रहन करें उसके बाद अस्टमी वे नवमी के दिन नो कन्याओं को भोजन कराएं उन्हें उपहार और दक्षना दें अगर संभव हो तो हवन के साथ नवमी के दिन व्रत का प्रायन कर सकती है नवरात्रे में कलस्थापना का विवशेश महता बताया गया है कलस्थापना को घट्सथापना भी कहा जाता है नवरात्रे की शुरुवात घट्सथापना के साथ ही होती है घट्सथापना शक्ती की देवी का आवान है मानता है कि गला समय में घट स्थापना करने से देवी मा कुरुदित हो जाती है इसलिए घट स्थापना शुब मूरत में ही करनी चाहिए इस बार गला स्थापना का शुब मूरत 17 अक्तूबर 2020 को सुबह 6 बज कर 23 मिनट से 10 बज कर 12 मिनट तक है कुल अवधी 3 घंटे 49 मिनट की है मादुर्गा को लाल रंग खास पसंद है इसलिए लाल रंग का आसन ही खरी दें इसके इलावा कलश थापना के लिए मिट्टी का पात्र जो मिट्टी जल से भरा हुआ कलश, मोली, इलाइची, लोंग, कपूर, रोली, साबु सुपारी, साबु चावल, सिक्के, आम या अशोक के पाँच पत्ते, नारियल, चुनरी, सिंदूर, फल फूल और फूलों की माला और शिंगार बिटारी भी लेनी चाहिए कलस थापना कैसे करें, आज हम आपको बताएंगे कलस थापना कैसे करें, नवरातरे के पहले दिन यानि प्रतिपदा को सुबह सनान कर लें, मंदिर की साफ सफाई करने के बार, सबसे पहले गनेश जी का नाम लें, फिर माधुर्गा के नाम से, अखंड जोज जलाएं कलस अपना के लिए मिट्टी के पात्र में मिट्टी डाल कर उसमें जोंसे के बीच बोएं, आब एक तांबे के लोटे पर रोली से स्वास्तिक बनाएं, लोटे के उपर के हिस्से में मोले बांदें, अब इस लोटे में पानी भर कर उसमें कुछ बूंदे गंगा जलकी मिलाएं, फिर उसमें सवारुपया, दूप, सुपारी, इत्र और अक्षट डाले इसके बाद कलश पर अशोक या आम के पांच पत्ते लगाएं अब एक नारेल को लाल कपड़े में लबेट कर उसे मोली से बान दें फिर नारेल को कलश के उपर रख दें अब इस कलश को मिट्टी के उस पात्र के ठीक बीचों बीच रख दें जिसमें आपने जो बुए हैं कलश थापना के लिए नवरात्रे के नो वरतों के रखने का संकल्प लिया जाता है आप चाहें तो कलश थापना के बाद माता के नाम की अखंड जोत भी चला सकते हैं इस परकार मित्रों आप कलश थापना करें और मा का भरबूर आशिरवात लें अगर आपको कलश थापना से संबंदित यह जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज कमेंट बोक्स में जाय माता की अवश्य लिखें जाय माता की दोस्तों